हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करेंगे MBBS Topper की। जी हाँ दोस्तों, एक MBBS Topper को उज्जैन के जो है चौदह पदक मिले हैं। तो ये चौदह पदक कैसे मिले हैं, क्यों मिले हैं, इन्होंने क्या ऐसा किया है, ये पूरी न्यूज़ आपको इसमें दूंगी। लेकिन इसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। दोस्तों आज का वीडियो सभी NEET एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे आपको बहुत प्रेरणा भी मिलेगी, इंस्पिरेशन भी मिलेगी और एक बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो भी ये हो जाता है। क्योंकि आपको बता दूं कि MBBS में टॉप करने के लिए उज्जैन के एक डॉक्टर को चौदह स्वर्ण पदक मिले हैं। तो ये इंदौर की न्यूज़ है। आपको बता दूं उज्जैन की रहने वाली डॉक्टर कृति जैन मध्य प्रदेश की महिला ऐसी पहली महिला बनी है जिन्हें मेडिकल की पढ़ाई में टॉप करने के लिए तेरह Gold Medal और एक सिल्वर मेडल दिया गया है। इन्होंने शुक्रवार को देवी अहिल्या विश्वविद्यालय में अपने दीक्षांत समारोह में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से आठ स्वर्ण पदक और एक रजत पदक प्राप्त किया। उज्जैन जिले में रहने वाली डॉक्टर कृति ने दो हज़ार अठारह में महात्मा गांधी मेमोरियल कॉलेज से MBBS की पढ़ाई पूरी की थी, जो कि देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर के अंतर्गत आने वाले तीन कॉलेजों में से एक है। तीनों कॉलेजों में उन्होंने टॉप किया था। और आपको बता दूं कि उन्होंने मैं खुद कहा है कि आज मैं विश्वविद्यालय के समग्र MBBS Topper बनने के लिए आठ स्वर्ण पदक और एक रजत पदक प्राप्त करके बहुत खुश हूं। और अंतिम वर्ष में सभी विषय के टॉपर रहे। मुझे पहले हर बार पाँच स्वर्ण पदक मिले हैं। दोस्तों इनको पहले भी पाँच स्वर्ण पदक मिले थे और इस बार फिर उन्हें आठ स्वर्ण पदक मिले हैं। तो उस तरह से टोटल उन्हें तेरह तेरह स्वर्ण पदक मिल चुके हैं। दोस्तों ये बहुत बड़ी न्यूज़ है कि बहुत बड़ी टॉपर है, इन्होंने MBBS में टॉप किया है। तो MBBS उन्होंने खुद इसका एग्जाम्पल दिया है कि उन्होंने कैसे पढ़ाई की, क्या किया है। तो MBBS एक कठिन पाठ्यक्रम है, लेकिन मुझे अपने माता-पिता और मेरे शिक्षकों के मार्गदर्शन का आ, समर्थन था। तो उस चिकित्सा के शीर्ष पर मेरी प्राथमिक रुचि थी। यही कारण है कि मैं अधिक ध्यान केंद्रित करने में सक्षम थी। मैंने दो हज़ार अठारह में अपनी स्नातक की डिग्री पूरी कर ली है और अब मैं रेडियोलॉजी में मास्टर डिग्री हासिल कर रही हूँ। डॉक्टर कृति ने यह भी कहा है कि जो छात्र पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते उन्हें सलाह दी है कि वो अपने पसंदीदा विषय का अधिक अध्ययन करने से तनाव और बोरियत को कम कर सकते हैं। आप जितना अधिक समय अपने पसंदीदा विषय को अध्ययन में बिताएंगे उतना ही आपकी रुचि और होगी और इस विषय को आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। दीक्षांत समारोह में राज्यपाल के अलावा उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव भी मौजूद थे।
तो दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने अपने बारे में बताया है कि अगर कोई इंसान अपनी पसंद का सब्जेक्ट पढ़ता है और उसको कठिन परिश्रम करता है तो उसको किस तरह से ये मुकाम हासिल हो सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा उन्होंने एक उदाहरण दिया है। तो जो भी एस्पिरेंट्स नीट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो है कि अगर उन्हें इतने स्वर्ण पदक मिले हैं तो उन्होंने किस तरह से तैयारी की होगी। तो इस पर उन्होंने चर्चा की है कि जिसमें आपकी रुचि हो उस विषय पे आपको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। तो MBBS के लिए उन्होंने बहुत ही अच्छा एक उदाहरण दिया है। तो ये पूरा वीडियो था उज्जैन की रहने वाली डॉक्टर कृति के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.